सटीक जानकारी के लिए दैनिक जाग्रति चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।
नमस्कार, आपके अपने चैनल दैनिक जागृति पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से आप जानेंगे कि आलू की वैज्ञानिक तकनीकी से उन्नत खेती कैसे करें ताकि इसकी फसल से उत्पादक भाइयों को अच्छा उत्पादन प्राप्त हो सके। किसान भाइयों, आलू उत्पादन में इसकी कृषि शस्य क्रियाओं का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है, जिसको आप व्यवहार में लाकर इसकी खेती से अच्छा उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहले इसके लिए किस प्रकार की मिट्टी और जलवायु की आवश्यकता होती है। दोमट तथा बलुई दोमट मिट्टी जिसमें जैविक पदार्थ की बहुलता हो, आलू की खेती के लिए उपयुक्त है। अच्छी जल निकास वाली समतल और उपजाऊ जमीन आलू की खेती के लिए उत्तम मानी जाती है। आलू की खेती में तापमान का अधिक महत्व है। आलू की अच्छी उपज के लिए औसतन तापमान कंद बनने के समय 17 से 21 डिग्री सेंटीग्रेड उपयुक्त माना जाता है। अब बात आती है खेत की तैयारी किस प्रकार करें। सितंबर माह के अंतिम सप्ताह में हल से चार से पाँच जुताई कर देनी चाहिए, जिससे 25 सेंटीमीटर गहराई तक खेत तैयार हो जाए। हल्की तथा अच्छी जुताई मिट्टी में आलू कंद अधिक बैठते हैं। प्रत्येक जुताई के बाद पट्टा लगा देने से मिट्टी समतल तथा भुरभुरी हो जाती है एवं खेत में नमी का संरक्षण भी होता है। अंतिम जुताई के साथ 20 टन प्रति हेक्टेयर सड़ी हुई गोबर की खाद खेत में देकर बराबर मात्रा में मिला देनी चाहिए। पैदावार की दृष्टि से ये बहुत ही अच्छी है। दीमक के प्रकोप से बचने के लिए अंतिम जुताई के समय 25 से 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से लीडेन मिट्टी में मिला देनी चाहिए। आप फसल चक्र किस प्रकार अपनाएं? आलू की खेती के लिए प्रतिवर्ष एक ही खेत में आलू की खेती करने से मिट्टी कीड़े तथा रोगों का घर बन जाती है, इसलिए उचित फसल चक्र अपनाकर खेत बदलते रहना चाहिए। आलू दो फसलीय और तीन फसलीय सघन खेती प्रणाली में साधारणतः अच्छी पैदावार देता है। कम दिनों में तैयार होने वाली किस्में जैसे कुफरी चंद्रमुखी, कुफरी कुबेर आदि बहुफसलीय सघन खेती में उपयुक्त पाई गई। आलू के साथ कुछ उपयुक्त फसल चक्र इस प्रकार हैं, जैसे मक्का आलू गेहूं, या फिर मक्का आलू प्याज, या फिर मक्का आलू भिंडी, या फिर मक्का गेहूं मूंग आलू के साथ कुछ फसलों को मिश्रित खेती भी की जा सकती है। आलू के दो मेड़ के बीच गेहूं फसल सफलतापूर्वक उगाई जा सकती है। आलू की उन्नत किस्में कौन कौन सी हैं जिससे कि उत्पादक भाइयों को अच्छा उत्पादन प्राप्त हो सके। अगेती किस्मों में कुफरी चंद्रमुखी, कुफरी कुबेर और कुफरी बाहर ये प्रमुख हैं। इन सबों में कुफरी चंद्रमुखी को अधिक उपयोगी माना गया है। ये किस्में 80 से 90 दिन में तैयार हो जाती हैं और तीन फसलीय तथा चार फसल ये सघन खेती में भी अच्छी पैदावार देती हैं। मध्यकालीन फसल के लिए कुफरी बादशाह, कुफरी लालिमा, कुफरी बहार और कुफरी ज्योति अच्छी किस्में पाई गई हैं। ये किस्में किसान भाइयों सौ दिन में तैयार हो जाती हैं। पछेती किस्मों में कुफरी सिंदूरी अधिक लाभप्रद सिद्ध हुई है। यह लाल किस्म का आलू है और इसकी पैदावार क्षमता अन्य किस्मों की अपेक्षा अधिक है। और यदि आप किस्मों की अधिक जानकारी चाहते हैं तो इस पर हम अगला वीडियो बनाएंगे। अब बात आती है खाद और उर्वरक की। अच्छी पैदावार के लिए बुआई से पहले जुताई के समय जैसा कि 200 से 250 क्विंटल गोबर की खाद मिट्टी में मिलानी चाहिए किसान भाइयों। इसके साथ 180 किलोग्राम नाइट्रोजन, 80 किलोग्राम फास्फोरस और 25 किलोग्राम जिंक सल्फेट और 120 किलोग्राम पोटाश प्रति हेक्टेयर की आवश्यकता इस फसल को होती है। नाइट्रोजन का आधा हिस्सा बोते समय और शेष आधी मात्रा मिट्टी चढ़ाते समय देना उत्तम है, जिससे कि अच्छा उत्पादन प्राप्त हो सके। अब बात आती है बुआई के समय की। अधिक पैदावार प्राप्त करने के लिए उचित समय पर बुआई करना आवश्यक है। जब अधिकतम तथा न्यूनतम तापक्रम क्रमशः 30 से 18 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में रहे तो आलू की बुआई की जा सकती है। अक्टूबर के मध्य से नवंबर के मध्य तक आलू की बुआई अवश्य किसान भाइयों को कर देनी चाहिए। अब बात आती है बीज दर और बीजों की रोपाई की। सफल खेती के लिए स्वस्थ और रोग मुक्त बीज का होना जरूरी है। इसके लिए प्रमाणित बीज किसी विश्वसनीय संस्था या एजेंसी से किसान भाइयों को खरीदना चाहिए। बुआई से पहले बीज को पूर्ण रूप से अंकुरित करा लेना चाहिए। पूर्ण अंकुरित वाले बीज कंद जल्द उगते हैं तथा खेतों में कंद कम सड़ते हैं। पूर्ण बीज कंद का ही व्यवहार हमेशा करना चाहिए। अगर बड़े आकार को बीज कंद को काटना आवश्यक हो जाए तो काटे हुए कंदों को इंडोफिल एम पैंतालीस दवा के जीरो पॉइंट दो प्रतिशत घोल में 10 मिनट तक डुबोकर उससे उपचारित करके ही बीज को छाया में सुखाकर रोपा जाना चाहिए। इससे बीज कंद कम सड़ते हैं और मृदा जनित फफूंदों से इन्हें छुटकारा मिल जाता है। आलू का बीज दर उसके आकार पर निर्भर करता है। बड़े आकार का बीज कंद अधिक लगता है, लेकिन पैदावार भी उससे अधिक प्राप्त होती है। बहुत छोटे आकार के बीज कंद से पैदावार कम होती है, इसलिए मध्य आकार का बीज कंद ही उपयोग में लाना चाहिए। 40 से 50 ग्राम आकार का बीज लगाने से प्रति हेक्टेयर 40 से 50 क्विंटल और छोटे आकार के 25 से 30 ग्राम वाले 25 से 30 क्विंटल बीज की आवश्यकता होती है। खेत को अच्छी तरह तैयार कर लेने के बाद बुआई के लिए 50 सेंटीमीटर की दूरी पर मेड़ बना ली जाती है। उसमें रासायनिक खादों का मिश्रण देकर मिट्टी में अच्छे प्रकार मिलाया जाता है। मेढ़ों को 20 से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर बीज को रखकर उसे 10 सेंटीमीटर ऊंची मेड़ से ढक दिया जाता है। बुआई के बाद दो मेढ़ों के बीच में सिंचाई की नालियां बना दी जाती हैं, जिससे सिंचाई में सुविधा हो सके। निराई गुड़ाई और मिट्टी चढ़ाना।
जब पौधे 25 से 30 दिनों के हो जाएं तो पंक्तियों में निराई गुड़ाई करके खरपतवार को साफ कर देना चाहिए और मिट्टी को भुरभुरा कर देना चाहिए। निराई गुड़ाई के बाद में नाइट्रोजन खाद की आधी मात्रा जड़ में 50 सेंटीमीटर की दूरी पर छिड़क कर मिट्टी से ढक देनी चाहिए। आलू के जड़ और कंद किसी भी अवस्था में दिखाई न दें, क्योंकि खुला आलू कंद प्रकाश के संपर्क में हरा हो जाता है और खाने योग्य नहीं रहता है। बीच बीच में खुले आलू कंदों को मिट्टी से ढकते रहना चाहिए। यदि आप खरपतवार पर कीटनाशक से नियंत्रण चाहते हैं तो पेंडीमेथलिन 30 प्रतिशत तीन पॉइंट पाँच लीटर का 900 से 1000 लीटर पानी में घोल बनाकर बुआई के दो दिन तक पर के अंदर प्रति हेक्टेयर छिड़काव कर सकते हैं, जिससे खरपतवार 30 से 35 दिन तक उनका जमाव नहीं होगा। अब बात आती है सिंचाई प्रबंधन की। आलू में पहली सिंचाई आलू बुआई के एक सप्ताह बाद करनी चाहिए और उसके बाद प्रत्येक आठ से दस दिन के अंतराल पर सिंचाई करते रहना चाहिए। आलू खुदाई के दो सप्ताह पहले सिंचाई बंद कर देनी चाहिए। ध्यान ये रखा जाना चाहिए कि प्रत्येक सिंचाई में पानी, पानी आधी मेड़ तक ही देना चाहिए, पूरी मेड़ को पानी से नहीं ढकना चाहिए। कीट व रोग नियंत्रण। समय पर कीट व रोग नियंत्रण नहीं करने से फसल बर्बाद हो जाती है। आलू की आलू फसल के लिए लाही कीट अधिक नुकसान पहुंचाने वाला होता है। ये कीट पौधों का रस चूसते हैं, जिससे पत्तियां नीचे की तरफ मुड़ने लगती हैं। ये ही कीट विषाणु रोग भी फैलाते हैं। इन कीटों से बचाव के लिए फसल पर 0.1 प्रतिशत मेटासिस्टॉक के दो से तीन छिड़काव 15-15 दिन के अंतराल पर करने चाहिए। रोगों में आलू के अगेता और पछेता झुलसा रोग फसल को अधिक हानि पहुंचाते हैं। इसकी रोकथाम के लिए फसल पर इंडोफिल एम पैंतालीस दवा का जीरो पॉइंट दो प्रतिशत घोल पंद्रह दिन के अंतराल पर दो से तीन छिड़काव किसान भाइयों को करने चाहिए। और कीट व रोग नियंत्रण पर अधिक जानकारी के लिए आप हमारा वीडियो सुन सकते हैं, जो कि पहले से तैयार किया हुआ है और अपलोड है। अब बात आती है पाले से फसल का बचाव कैसे करें। आमतौर पर पछेती फसल पर पाले का असर ज़्यादा होता है। अगेती फसल की खुदाई जनवरी माह तक हो जाती है, इसलिए इस पर पाले का असर नहीं होता है। पछेते आलू में दिसंबर और जनवरी माह के अधिक ठंड की आशंका होने पर फसल की सिंचाई करनी चाहिए और जमीन भीगी रहने पर पाले का असर कम होता है। अब बात आती है फसल की खुदाई और वर्गीकरण, यानी आलू के आकार का वर्गीकरण और भंडारण। आलू पौधे के पत्ते पीला पड़ने लगे तब खुदाई शुरू कर देनी चाहिए। खुदाई के दो सप्ताह पहले सिंचाई बंद कर देनी चाहिए और तापक्रम बढ़ने से पहले खुदाई कर लेनी चाहिए। खुदाई के बाद आलू कंदों को छप्पर वाले घर में फैलाकर कुछ दिन रखना चाहिए ताकि छिलके कड़े हो जाएं। इसके बाद उपयोग के अनुसार आलू कंदों का वर्गीकरण कर देना चाहिए। 50 ग्राम से ऊपर और 20 ग्राम से छोटे आकार वाले कंदों को बेच देना चाहिए या खाने के उपयोग में लाना चाहिए एवं 20 से 50 ग्राम के बीच वाले आलू कंदों को 50 किलोग्राम वाले जा जालीदार बैग में भरकर उसे शीतगृह में गर्मी बढ़ने से पहले पहुंचा देना चाहिए। इसी आलू का बीज के लिए किसान भाई उपयोग कर सकते हैं। अब बात आती है किसान भाइयों, इस वैज्ञानिक तकनीकी से खेती करने पर आपको अपनी आलू की फसल से कितना उत्पादन प्राप्त हो सकता है। आलू की पैदावार किस्म और समय पर निर्भर करती है। वैसे आमतौर पर किसान भाइयों सामान्य किस्मों से 300 से 350 क्विंटल और संकर किस्मों से 350 से 600 क्विंटल तक उत्पादन प्राप्त किया जा सकता है। तो ये तो थी किसान भाइयों, आप आलू की वैज्ञानिक तकनीकी से उन्नत खेती किस प्रकार करें और अन्य विषय जैसे कि किस्मों की विशेषताएं, उनकी उत्पादन क्षमता की जानकारी यदि आप चाहते हैं तो आप हमारा अगला वीडियो सुन सकते हैं। यदि आपको जानकारी अच्छी लगे तो हमारा वीडियो अधिक से अधिक किसान भाइयों तक पहुंचाने के लिए इसको आप लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और यदि आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी से निवेदन है इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आगे आने वाले वीडियो समय समय पर प्राप्त होते रहें। और अन्य कृषि की अधिक जानकारियों के लिए आप हमारी Website दैनिक जागृति डॉट कॉम पर आके इसके बारे में अच्छे से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ हम उपस्थित होंगे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।